एक पता नहीं आपने सुनी है या नहीं एक पुरानी कहानी है पहले टाइम बहुत सालों पहले हिंदुस्तान में एक राजा हुआ करता था उसके खिलाफ सारे लोग खड़े हो गए थे पूरी जन्ता सारा का सारा ओपोजिशन उन पर आकरमन कर रहा था और वो टेफलॉन जैसे थे उन पर जितना भी आकरमन करो कुछ होता नहीं था तो थोड़ी साल बाद जो उपोजिशन के लोग थे जो उसको रिजिस्ट कर रहे थे वो एक बाहर एक रिशी बैठा रहता था उसके पास गया उसमें ने कहा कि बताईए हमें बात समझ नहीं आ रही है हम इस राजा पर मतलब 24 घंटा आकरमन करते हैं जनता इसके खिलाफ है कुछ होता ही नहीं जितना हम इस पर आकरमन करते हैं ऐसा लगता है कि हम गल्ट जगे मतलब तीर मार रहे हैं तो रिशी ने कहा वो काफी मतलब knowledgeable था तो उसने कहा देखिये अचली बात क्या है यह जो राजा है इसकी आत्मा इसके अंदर नहीं है इसकी आत्मा वहाँ पे पीछे एक छोटा सा घर है वहाँ पे एक पिंजड़े में एक तोता बैठा है इसकी जो आत्मा है न वो उस तोते के अंदर है उस तोते को जाके आप पगड़ लीजिए राजा खत्म हो जाएगा बहुत इंट्रिस्टिंग कहानी है क्योंकि नरेंद्र मोदी जी के आत्मा अधानी में है तोता कहीं बैठा है राजा कहीं बैठा है और बहुत समय के लिए सारी की सारी ओपोजिशन राजे पर ट्रैक कर रही थी मगर असलियत यह है कि राजा राजा ही नहीं है पावर किसी और के हाथ में है अधानी जी के हाथ में है जैसे ही हम अधानी जी को टच करते हैं इंटेलिजेंस एजनसीज स्नूपिंग सीबी आई मैं पहले सोचता था नंबर वन प्राइम मिनिस्टर नंबर टू अधानी नंबर थ्री अमिट्शा एक्चली यह गल्त है अभी हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स हमे上 समझ आ गई है और अधानी जी बच के नहीं निकल सकते हैं तोते को हमने ऐसे पकड़ा है कि वं बच के नहीं निकल सकता है और इसी लिए सारा का सारा हो रहा है distraction politics कि देश की निगा opposition की निगा पिंजने में बैठा हुआ तोते की और ना चले जाए तो हमें का भी clarity है आप देखिए पूरे opposition के खिलाव यहाँ पे Apple का notice आता है मैंने इसको थोड़ा आपके लिए बढ़ा करके दिखाया है देखिए अच्छी तर देखिए यह तोते का काम है इसमें लिखाया है Apple believes you are being targeted by state sponsored attackers who are trying to remotely compromise the iPhone associated with your Apple ID अब यह मेरे office में सब लोगों को मिला है वेनु गोपाल जी को मिला है Congress Party में लिस्ट बनी हुई है पवन खेड़ा, सुप्रिया, सिताराम यचूरी, अकिलेश यादव, प्रियंका चतुरवेदी, महुआ मोहित्रा, रागव चड़ा, टियस सिंग्डेव लिस्ट है और यह सारे के सारे किसी ना किसी तरीके से इस मामले में involved है और देश के युगाओं को मैं समझाना जाता हूँ, बताना चाहता हूँ, यहाँ हो क्या रहा है आपका ध्यान कभी इधर ले जाते हैं कभी उधर ले जाते हैं, कभी इधर ले जाते हैं आपके दिल के अंदर गुस्टा पैदा करते हैं और जब आपके दिल में नफरत आती है, गुस्टा आता है जो आपका भविश्य है जो इस देश की पूंजी है जो इस देश का धन है उसको उठाके ये लोग ले जाते हैं अधानी जी को हिंदुस्तान के पॉर्ट्स पकड़ा दिये हिंदुस्तान के एरपोर्ट्स पकड़ा दिये मुंबाई एरपोर्ट चाहिए था CBI ED का प्रयोग किया मुंबाई एरपोर्ट दे दिया agriculture में कानून बना दिये अधानी जी के लिए food grains की storage उनके हाथ में infrastructure उनके हाथ में आप सडकों पे चलते हो cement उनके हाथ में तो पूरा का पूरा देश ये तीन चार लोगों को पकड़ा रहे हैं नुकसान किसका हो रहा है हिंदुस्तान के युवा का हो रहा है आप से ये कहते हैं कि आप जाइए पढ़ाई कीजिए आप जाइए IAS बनिए आप जाइए engineer बनिए आप में से 1% engineer बनेगा 1% doctor बनेगा 0.000.00001% IS बनेगा तो ये आपको जूटे भविष्य की कवाइदा करते हैं और जो आपका धन है आपके आँकों के सामने आप से छीन के ले जा रहे हैं ये हिंदुस्तान की आज सचाई है कम लोग हैं जो इसके खिलाब लड़ रहे हैं मगर हम डरने वाले नहीं हैं हम लडने वाले लोग हैं हम पीछे नहीं हटेंगे जितनी टैपिंग करनी है कर लो कोई फर्क नी पढ़ता मुझे तो कोई फर्क नी पढ़ता अगर आपको मेरा फोन चाहिए मैं दे देता हूँ आपको उठा के ले लो अब आपके कोई सवाल नहों तो पूछे इंग्लिश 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 अच्छा नहीं हिंदी में थोड़ा एक लाइन और हिंदुस्तान की जो का जो भविश्य है उसके लिए सबसे जरूरी चीज नियाए है अगर इस देश में इस देश की जनता को इस देश की युवाओं को नियाए ना मिले तो यह देश आगे नहीं बढ़ सकता है और मैंने बहुत बार बोला है और मैं बोलता रहूंगा और हम यह काम करके दिखा देंगे कि कास सेंसेज के बिना इस देश के युवाओं को न्याएं नहीं मिल सकता और यह पूरा का पूरा डिस्रेक्शन जो हो रहा है जब अधानी जी पैसा चोरी करते हैं किस से चोरी करते हैं देश की आम युवा से चोरी करते हैं पिछ़ों से चोरी करते हैं दलितों से पोचोरी करते हैं, आदिवासियों से चोरी करते हैं, जब अधानी जी कोईले में, उस्ट्रेलिया में जब नाव चलती है, यहां आती है, जब वो ओवर इंवाइंसिंग करते हैं, तो अधानी जी किसकी जेप से चोरी कर रहे हैं पैसा? जो आप बिजली खरीदते हो उसमें अधानी टैक्स है ट्रेन में आप जाते हो उसमें अधानी टैक्स है फ्रेट घूमता है उसमें अधानी टैक्स है टैक्स किसे कहां से आ रहा है पिछनों की जेब से दलितों की जेब से आदिवार्शियों की जेब से गरीब लोगों की जेब से छोटे वियापारियों की जेब से और पूरा का पूरा ट्रांसफर इनकी जेब में हो रहा है in English, in English brother see, there's a beautiful story old Indian story there was a king, very nasty king and he was attacking everybody stealing from everybody everybody was disturbed and his opposition would keep trying to fight him nothing would happen to the man keep attacking, keep attacking, keep attacking they were very confused, why is nothing happening to this man what is going on and this went on for a couple of years and then after some time, there was this wise man who used to do dhyana outside and so they they went to him and they said, what is going on we keep attacking this man every day we attack this man, nothing happens to this man and the gentleman said, look the reason is that this man's soul is actually somewhere else the frame the image is of the king but the soul is somewhere else so they asked him, where is the soul and he said, the soul is there in a village in the corner if you go there's a little cage and inside that cage there is a parrot and if you go and you kill that parrot the king will fall right and that is exactly what is going on here Mr. Narendra Modi's soul is Mr. Adani right and no matter how much we attack Mr. Narendra Modi it doesn't have an effect because the soul is somewhere else and now we've understood this we've understood that the soul is there in the parrot and now we are attacking the soul and that is why all this is going on that is why Apple is sending messages your phone is being targeted by state-sponsored attackers right I used to think that you know, there's a ranking people say press people say number one, number two number one, Mr. Modi number two, Mr. Amitya and actually the ranking is slightly different it's number one, Mr. Adani number two, Mr. Modi number three, Mr. Amit Shah the country will soon realize that the prime minister is employed by Mr. Adani and works for Mr. Adani right the examples of this are clear Bombay airport airport that is owned by somebody else state-sponsored agencies attack the owner he surrenders the airport to Mr. Adani Mr. Adani is over-invoicing coal from Australia it leaves Australia it arrives in India the price is doubled no inquiry nothing no ED no CBI nothing who's paying for it? when we are using electricity poor people of this country using electricity we're giving Adani tax we're going in the railways we're giving Adani tax so it's very clear what is going on right the wealth of the Indian people is being stolen from them they're being divided they're being made to hate each other and while they're angry they're disturbed they're upset Mr. Adani is basically taking over everything in this country he owns most of the channels that are you know whose cameras these most of these cameras I don't know which ones but half of them at least are owned by Mr. Adani so hello hello Mr. Adani I know you don't like this I know you don't like this type of activity but I must tell you that you are creating a huge amount of anger against yourself in this country the common masses of this country are getting to understand what is going on and it's my duty as a politician as an opposition politician to tell the truth about what is happening in India so if you have any questions after Pegasus we have seen this stopping on the phones of several of the Congress leaders and opposition leaders so what's your next step whether will you go to take legal recourse or something like this no the look the last inquiry the last Pegasus inquiry where I mean my name was also there that sort of disappeared right so that tells you that tells you the situation in the country our job as opposition is to make people understand what is going on and I'm very happy that more and more people are understanding what is going on it's very clear and this is this is clearly a sign of panic right this is clearly I mean this is not just one person this is the whole opposition so this is obviously this this is not done by somebody who's not scared or this is not done by somebody who's honest or who believes in themselves this is the work of criminals of thieves only thieves and criminals would want to do this Rahul ji abhi aapne bada khulaasa kiya aapne kaha ki dyesh mein adani sarkar chal rhi ha aapki baatcheet ka labbu luap tha toh loktantrik dyesh mein aap ek boating ke jariya is sarkar hai badal sakti ha toh modi sarkar toh aap badal sakti ha lekin adani sarkar kaisi badal enghe ee bada interesting problem hai ideas hai mere paats nahi toh kuch agar share kare pahe ki iya share aise ideas share nix kertte hai time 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 aye ga to time aye ga toh dhkhaen ga adani sarkar kaisi badal badali jati hai but but aapne baut dekhye aapne baut gheari baat boli hai adani jih adani jih yeh mat sochiye ki adani jih sarkar badal nye se hard jayenge nye nye magar jis tariqe ka monopolization hindustan me ho raha hai aur adani jih uske symbol sbse bade symbol and blatant symbol usse desh ko zabardas nukshan ho raha usse humari democracy toot raha hai humari loogun ka payasa chori ho raha hai humari institutions collapse kar raha hai to bjp ki serkar or bjp ka financial system hai ho directly linked hai inke saath but chunao jitne se problem resolve nahi hoga problem resolve karne ke liye aur dawai deni pade ki mr. gandhi this side sir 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 you've been raising adani issue and kroni capitalism for quite some time now do you firmly believe that this issue is also resonating and echoing in general public and if yes are you going to make this important pole plank in 2024 as you made rafael in 20 29 i'm see you have to understand the where i'm coming from okay i am defending the what i consider to be the idea of india okay i believe a free press i believe independent institutions i believe fair business practices these are all the idea of india and i am defending that idea and i'm defending that idea how with the truth right i have a habit of telling the truth i like speaking the truth it gives me happiness and joy right and that is what i'm doing this is a this is not just a political fight this is not just a fight about as i said about going and winning an election this is a much deeper fight one step is winning an election and i'm confident that you will see in the next state elections the results right but it is a deeper problem we were enslaved please remember all the young people in this country please remember we were enslaved by a monopoly we became slaves of a monopoly it was called the east india company it was a foreign monopoly it had partners in india and we are being enslaved by a monopoly again so we are fighting actually for the independence of this country many people are not realizing this right now you will come to realize it but what is going on is a continuation of the freedom struggle the fight against monopoly capital which made our country into a slave country Rahul Ji Ab Aapko Raja Ke Tote Ka Bhi Pata Chal Gaya Hai Aapko Laghata Kye Laghata Aadani Ke Mudde Ko Uthha Raha 利 Adani Aadani Adani Aap Leghata Problem You come Aadani Many monopolism of Adani वो भी एक बहुत बड़ी लड़ाई है जो आपको आगे दरनी है हाँ सही बात है बट देखिए जो जिस लेवल का monopolization हो रहा है ठीक है उससे सारे लोगों पर असर पढ़ रहा है आप जिजग जिजग के question पूछ रहे हो generally आप ने बट generally जो आप थोड़ा गवरा के questions पूछते हो उसी monopoly का असर है ठीक है कोई gas cylinder 1000 रुपए का दे रहा है उसका linkage है कोईले से उसका भी कारण monopoly अधानी airport में अधानी माल अंदर आता है हिंदुस्तान में अधानी तो monopoly का effect सिर्फ political लोग को नहीं हो रहा है हिंदुस्तान दो दो भागों में बट रहा है एक pro monopoly एक anti monopoly जो अधानी जी के खिलाफ business वाले लोग हैं वो भी इस बात को समझ रहे हैं they are anti monopoly तो तो देश दो parts में divide हो रहा है pro monopoly pro अधानी control and anti monopoly pro people control खीक है उसमें generally जो opposition की position है broad जो position है वो anti monopoly control है जी राहुल जी नमश्कार आँ वो तो नहीं, वो तो है, दूसरों की आवाज है, it is not that दूसरों की आवाज नहीं है, आप लोग थोड़ा ज़्यादा मेरे उपर फोकस कर जाते हो राहुल जी नमश्का, राहुल जी नमश्का, नहीं, मैं अकेला नहीं हूँ, ये एक कॉंसेप्ट है, एक आइडिया है, हिंदुस्तान का एक आइडिया है, मैं अकेला नहीं हूँ, करोणों लोग खड़े हैं मेरे साथ, वो अलग बात है, कि उनके हातों में लाकों करोड रुपे नहीं हैं, मगों सब खड़े हूँ है, सब को दिख रहा है, सब को दिख रहा है, अधानी जी as number one, सब को दिख रहा है, जिस तरीके देनीस पक्ष नहां का आपने जिक्र किया है, कर एक फैसला है, सुप्रिम कोड का, क्या आपका यह जो बयान है इस से जुड़ा हुआ है, या कैसे नियाए कैसे निस्पक्ष नहा है, तो भागेदारी क्या नयाय पाली कामें भी क्या आप उसका जिक्र करें आरक्षन का ये इस्जू कीजिए ये ये अरक्षन को लेकर भी लडाई एक सिंबल है अधानी जी एक सिंबल है जैसे मैंने जैसे आपने कहा मेरा पर्सनल नहीं अदानी जी के खिलाब कुछ नहीं है ठीक है मैं structure को देख रहा हूँ और मुझे structure में problem दिख रही है अगर अदानी जी का कोई और नाम होता तो मैं उसके बारे में बोलता तो अदानी जी has become a symbol of monopolization of India and monopolization अब सब जगे पहुच गया है पहले monopolization business में था अब monopolization railways में आगया, transport में आगया, ports में आगया, airports में आगया यहां आगया, ED, CBI में गुच गया अदानी इस चंट्रोलिंग ED and CBI brothers right Bombay airport he got Bombay airport by controlling CBI and ED so he's controlling the country तो that is my problem number one अब main बात क्या है कि number one अदानी monopoly number two monopoly जो देश के पिछले लोग है दलित लोग है अदिवासी लोग है उनका सरकार को चलाने में करोली नहीं है मैंने उस दिन आप से पूछ दिया शायद पूछना नहीं था but इस में इस कमरे में कितने पिछले लोग बैठे है नहीं अब आप बैठ गए आये हो पता है नहीं special invite but एक ठीक है आप एक हो ना ठीक है आपकी आवादी कितनी है इंदुस्तान में आप है आप है रपोर्टर्स अब आप मुझे बताये इंडिया के जो टॉप मीडिया कंपनीज है जो आपको कंट्रोल करती है उनमें से ओभी CEO's कितने है Dalit CEO's कितने है Adivasi CEO's कितने है Owners कितने है Zero Zero अब this is a huge problem for the country this is another type of monopoly so these two monopolies are connected Adani's monopoly and caste census are directly connected and what I am trying to do is show the connection to the people of India कि ये connected है कि यहाँ पे 90 लोग हिंदुस्तान को चलाते हैं उसमें तीन पिछड़े हैं पिछड़ों की आवादी 50% बजट का कंट्रोल 5% आदिवासियों की अबादी 12% सवाल उठा रहा हूँ and caste census is what? It's an x-ray हम ये भी नहीं कह रहे हैं कि action क्या लेना है हम ये कह रहे हैं बज़े एक्सरे लो पता लगाओ इस देश में अदानी कितने है पिछड़े कितने है दलित कितने है आदिवासी कितने है एक बाद डेटा आ जाएगा उसके बाद हम जो हिंदुस्तान के development की next step है revolutionary step है उसको हम शुरू कर सकेंगे तो ये मेरा main point है ये सब symptoms है ना ये सारे के सारे monopoly के symptoms है और कुछ और कुछ मतलब पूरा का पूरा एक आदमी control कर रहा है ठीक है आप हिंदुस्तान के युवाओं को क्या option देते हो option देते हो I.S. कितने बनेंगे 300 बनेंगे 400 बनेंगे हर साल फिर option देते हो engineer doctor, lawyer कितने बनेंगे 1% बन जाएंगे तो 99% लोगों को क्या होगा अब उन 99% लोगों को रोजगार कौन देते हैं चोटे business वाले देते हैं अब कोई पिश्रा लड़का कोई दलिद लड़का कहता है बहिया मैं छोटा जब business चालू करना चाहता हूँ 15 सेकंड नी चलेगा उसको business क्यों? क्योंकि अदानी खड़ा है उसको bank loan नहीं मिलेगा तो ये जो सारी कि सारी unemployment है ये सारा structure इस monopoly के कारण हो रहा है आप बताईए अदानी ची ने हिंदुस्तान के कितने businesses खटम कियें लाखों businesses उड़ा दियें और business उड़ाने का क्या मतलब? कि हिंदुस्तान के युवाँ को रोजगार नहीं मिलेगा तो बड़ा simple combination है अदानी ची को पैसा दो हिंदुस्तान के युवाँ को रोजगार मत दो जो उनमें गुस्सा आएगा उसको गुस्से को और आग दो और अदानी ची को पैसा दो ये ये structure है आज की ने पॉलिटिक्स है इस हिरा में आप रहा है आप पेकासस से लेके आज तक जिस तर से आप लगाता है और जिस तर इस मावरिद सामने आएगा आप परक्टाइब इतारों का सोटों कर दोणा नहीं होता है आप आप पूंठा के तो आप इचकते हैं उसको बात करने से लेक्ते हैं एक लेवल पे होता है एक लेवल पे हमें मीडिया की जरुवत है हमें सेल फोन की जरुवत है मतलब यूट्यूब चैनल है मेरा उसको बंद कर रखा है मतलब सप्रेस कर रखा है मेरे ट्विटर को सप्रेस कर रखा है फेस्बुक को सप्रेस कर रखा है हम सब जानते हैं आपको आकड़ी चाहिए हम दे देंगे एक लेवल पर ये है बट दूसरी लेवल पर क्या होता है जब ये सारे रास्ते बंद हो जाते हैं तो फिर हमें इनोवेट करने की जरुवत होती है और फिर सचमुच्च की राजनेती शुरू होती है मतलब ये लोग सोचते हैं कि भाया हम टेक्नोलिजी को कंट्रोल करके हिंदुस्तान के युवाओं के अंदर जो दर्द है उसको कंट्रोल कर लेंगे वो नहीं आएगा हाथ हम अड़ाप्ट कर रहे हैं भार जोड़ो इसका एक बहुत अच्छा उधारन है उसमें कोई टेक्न कर दो बंद की इन्होंने पूरा मतलब दम लगा दिया कोई फर्क निपड़ता तो एक्चली जिस लेवल पर हम पहुंच गए हैं मुझे लग रहा है बड़ी इंट्रेस्टिंग बात है मुझे लग रहा है कि पुराने होजार जादा बेनिफिशल हैं जादा एफेक्टिव हैं और हम इनको पुराने होजारों से मारेंगे अब देख लेना एंड में ये पुराना हजार सबसे पुराना हजार कौन साइस चाहिए उसी से हम इनको पगड़के कोई भाग नी सकता अरुपा नी सकता हैं आदा और जादा पुराने हैं थो यार्णि नाद पाल जा इननको पालिया स्वेश थैना होज जो अजित शूब नट जैन स्ट इनको अचैनल पुरान टायू लादाना इनको रहाँ ही और नादा आदा रोई हाँ तो फो इनको और यद एहां आवार whilst we are, as I have been saying, we have moved, our political system has moved. It started in 2014, I would in fact say it started in 2014, I would say that the concept the concept started in Gujarat in 2002, and then the concept evolved and the idea spread from Gujarat, which was pure monopoly, to the rest of India. We have now entered a different politics, where the old tools and structures don't work. Look, this, if you had given me this, in Manmohan Singh ji's government time, or Vajpay ji's government time, this was an explosive, this was like dynamite, it would blow any government to bits. If you had given, you know, in Vajpay's government, if you had given me Raphael, you would have blown the government, you wouldn't have found the government. If you had even given me the fact that CBI raids the Bombay airport owners, and the thing goes to Mr. Adani, that would have toppled the government. So the old tools just don't work anymore, which means that the structure is broken, which means new tools have to come, and then new structure has to be built, which for me is a very interesting and exciting time. Because, no seriously, because I, we can construct things that we could never have imagined five years ago, seven years ago, ten years ago. The, the, I mean, the road closed here, but, a very big road opened, and if we are thinking about the progress of Hindustan, then there are very big opportunities. So, don't think that I am, you know, feeling low. Many people feel, oh, you know, very upset. No, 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 no. I am very, very happy, optimistic, that our beautiful country is continuing its tradition, continuing its journey, and is going to open an entirely new chapter. My Tamil brother said that we have not allowed him to ask a question. So, dear Tamil brother, please ask. Thank you, Rahulji. When I come, when I come. One minute. Are you, are you? Please ask a question on the topic of today's presentation. Sir, he is exposing the... No, no, you cannot. You can, brother. You ask any question you want. Rajeeb. Rajeeb. You are Tamil. I love Tamil people. You have free choice. Ask anything you want. Thank you so much for consideration, Rahulji. You have been exposing Adhani very regularly, frequently. Do you have the same message for your alliance partner, DMK? The ministers in power in DMK, Ponmodi, Sandil Balaji, and other member of parliament, leading member of Trina, all are into ED and CBA. Thousands of crows. The corruption is going left and right. Right. What message do you want to give it to your alliance partner, Stalin, to stop the corruption in Tamil Nadu? See, look. I am very clear. Right? First of all, I am not entirely convinced about what you are saying with regards to the massive corruption taking place in Tamil Nadu. I am not convinced about that. Second, what I am focusing on right now is the blatant attack on the soul of our country. On the heart of our country. Which is… Where is that paper? Stalin, you know? Which is this. Which is this saying, state-sponsored attacker alert. Right? I am focusing on this. Now, Mr. Stalin is not involved in this. Under any circumstances. I know that for sure 100%. Right? So, the real threat to this nation right now is coming from this. And by the way, it is a huge threat coming to the people of Tamil Nadu as well. Which most people in Tamil Nadu understand. Right? So, I am interested in defending the soul of India. And that is what I am focusing on. Also, ED, CBI, all these forces have been unleashed in Tamil Nadu which you are aware of. Right? So, it is not that that attack is not taking place. So, it is qualitatively different. I think the most important thing right now. My full focus is on ensuring that the idea of India is defended. So, let me give you the thinking of being. So, If you read this. This is a good idea.